लगातार उत्तापरदेश के अंदर और दिल्ली के अंदर भ्रामणों पर हो रहा है अत्याचार को लेकर के भ्रामण एक जुठोना शुरू हो गया है कहीं नारेबाजी नजर आ रही है कहीं पुतला देन हो रहा है हमारे बीच में दिल्ली परदेश अखिल भारत वर्षी ब्रामर महसवा के दिल्ली परदेश अधर बीडी शर्मा जी है इनसे बात कर लेते हैं शर्मा जी क्या कहेंगे आखिरकार ये सरकार की दोरी नीती भारत टीवी के सकारेक्रम के प्रायोजक है यलो ग्रीन सोच पदलो कुछ अच्छा ख्राय करो ब्रामर के ऊपर पिछले काफी समय से उक्तिर पंदेश के अंदर देखा गया है कि लगातार हत्या हो रहे है कुछ लोगों ने विकास दूगे के मामने को जोड़ करके देखा मैं इस पर तोर पर एक पात कहना चाहता हूं अखिल भारत वरसे रामर महासभा कभी भी किसी भी तरह के आप्रादेक्ट लोगों के साथ चुड़ी हुई नहीं है ने उनका समर्धन करती है कि इनके अलाबा जो सामुई तोर पर हत्याएं हो रही है कहीं से एक टारगेट किया हूँ गैया है अब यह नहीं कहता है के सरकार करा रही है और सरकार प्रभाई उक्तरप्रदेश के बाहुमंट के साथ, और बड़ी आशा और विस्वास के साथ, मैं जोड़ी सरकार को कहीं है अब यही तो सबसे बड़ी चीज ये देखने को आ रही है की जहां देखो विधायक ने जो भाँमड समाज के दिगाली दिये वो निश्चि को उसके अंदर जो संसकार है जैसे उसे संसकार मिले हैं तुसके अंसार पाते कर रहा है है आपने इन सारे सारे आपशमामिलों को ले करि प्रदेश में राष्ट में राष्ट में राष्ट में राष्ट याद्यक्ष पर दीडी शर्मा जी के नेत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत जिए दिल्ली के अंदर हुई तो उन छोटे-छोटे मंदरों के अंदर बैठे पुजारियों की हुए क्योंकि उनकी आमदनी का जरिया है केवल पूजा पाठ पूजा पाठ या चड़ावा जो आ गया उससे होता है कुछ समीतियां होती हैं जो बड़े मंदर हैं वहाँ पर पुजारियों को तनका दी जाती है कि जहां पर केवल पूजा करने के लिए और वहाँ पर आएवे दान के उपर याधारित होना है या मंदरों के माध्यम से जो करमकांड के रास्ते मिल जाते हैं किसी ने भावन करा लिया किसी ने सपनान क्या बात आप लोगों ने रखी आदेश कुपतर के सामने तो हमने उनके समझ यही रखा कि जिस तरीके से दिली के अंदर या देश के अंदर जो मस्जिदों के अंदर इमाम बैशे हुए हैं जब उनको वेतन मिल सकता है तो पुजारियों को क्यों नहीं मिल सकता है और उन्होंने हमारी बात को बड़ी सहस्ता के साथ सुना क्या मोखिक रूप से कहा या सब लिखेतु रूप से देकर क्या है गया इस टाइब से या उनका क्योंकि चर्चा चुराय से ही आरी है कि आप केवल मिलने गए थे स्वागत करने गए थे काजू की बर्फी खिलाने गए थे अपने समाज के लिए देगे हम किस के पास जाएंगे जो चुनावानेता हम तो गोपल राइजी के पास भी जाएंगे जो पुजारियों का ध्यान रखा मैं आपसे यही कहने जा रहा हूं हमने जो अखिल भारत वरसी अब्रहामन महासभा का पुजारी कल्याने वह थन प्रकोष जिसके प्रदेश सद्यक्ष अबनाश शर्मा जी है उनके द्वारा और दिली में बहुत सारे संग्ठनों के द्वारा हमने यह सूचना है भीजवा है अब हम केवल मांग कर सकते हैं उनके उपर अभी कुल मिला के नहीं सुना जा रहा अभी तक मैं जहां तक समस्ता हूं कहीं कोई ऐसी फिल्क्रिया शुरी महीं है जी आगामी समय केवल अठारा महीने शेष बाकी बचे हैं दिल्ली नगर निगम चुनाओ के किस पार्टी क दिल्ली दिल्ली के अंदर ब्हाम्हणों ने किसी का भी भाहिष्कार या समर्थन का कहीं कोई रादा नहीं बनाया अखिल भारत वर्त से ब्रहाम्मण महासरवाथ बिलकुल गैर राइनितिक संखन है चीव और बला सोतंत है जिस पार्टी के साथ हो जाओ। और निश्यर तोर पर आप इस जबात को जानते हैं जो फिरे समाज के वे फिर्शे में सोचता है विरे से गरियों है तो एक अपेशा हो में आशा हो यह इंदर बात करें दोनों पांटियों ने करें अंदेखी करी है। दिल्ली के अंदर चाहे भाजपा हो या हो दिल्ली सरकार इस विशे में ज्यादे इसलिए चर्चा नहीं कर दो आप सी कांग्रेस के साथ जाने को तयार है मैं अभी इस बात को देखा जाए ब्रहामणों को चुनकर के चौदे विधायक पिछली बार मिधान सभा में थे इस बार भी मेरे खाल से तेरे चौदे विधायक ब्रहामणों के हैं मुश्किल वहां आती है जब हमारे जुने हुए प्रतनिदी हमारे समाज की मांग को नहीं उठाते हैं दिली के अंदर भी सांसद मनों सिवारिया मुत्तपुर्वी लोकसभा की बात करें वह भी ब्रहामण अब उनके बास भी सूचनाय की दी गई है इस विषय में लेकिन वह धाक के तीन पार पीछे मॉल्टाउन से विधायक है अखलेस पत्तिरपाथी जी है उनसे इस विषय को इस विषय को ले से कुछ लेना देना नहीं है समाज की समस्याओं को ले करके हम सजग हैं और अपनी समस्याओं को हम सरकार तक पहुचाते रहते हैं